इस कार्यक्रम को Joyce Meyer Ministries के मित्रों और भागीदारों द्वारा संभव बनाया गया है।
मुझे आश्चर्य है कि आज रात यहाँ कितने लोग हैं और आपको लगता है जैसे आपको जीवन में परमेश्वर का बुलावा मिला है, लेकिन कुछ भी नहीं हो रहा है और आप इतने निराश हैं कि अपने बाल नोच रहे हैं यहाँ पर। ठीक है, परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश करो। आज रात मैं आपसे परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश करने के बारे में बात करना चाहती हूँ, लेकिन एक अनोखे तरीके से सप्ताहांत आज रात मेरा संदेश और कल दो अलग-अलग संदेश हैं जिन्हें कहते हैं कि sit, stand, walk and run. अब शायद ये ऐसा लगता है, खैर ये किस बारे में है? खैर उन बातों में से हर एक बात जो बाइबल में हमें करने के लिए बताया गया है कि बैठो, परमेश्वर में मजबूती से डटे रहो, शत्रु के खिलाफ खड़े होना, खड़े रहकर अपनी सफलता का इंतजार करना, परमेश्वर में चलना, प्रेम में चलना, विश्वास में चलना, शांति में चलना और अपनी दौड़ दौड़ना। लेकिन हमें वो इसी क्रम में करना है। देखो, मेरा विश्वास है कि परमेश्वर का राज्य में एक क्रम है और इसलिए यदि आप दौड़ने की कोशिश करना शुरू करते हैं तो आप एक नए मसीह और आप अपनी दौड़ दौड़ने की कोशिश शुरू करते हैं और आपको परमेश्वर से ये बड़ा आभास मिला है और आप इस बड़ी चीज़ को करना चाहते हैं <laughs> लेकिन आपने कभी बैठना नहीं सीखा और फिर आप निराश होने वाले हैं। वास्तव में विश्वास करती हूँ कि यदि आपको परमेश्वर से वो बड़ा आभास मिला है और आप नहीं जानते कि परमेश्वर में विश्राम कैसे करें जबकि परमेश्वर ऐसा कर रहा है, मुझे लगता है ये आपको लगभग मार डालेगा। मुझे लगता है कि सब कुछ स्वयं करने का दबाव, सब बोझ उठाने की कोशिश करना और सब देखभाल, यहाँ तक कि बहुत से बच्चों को बड़ा करने की कोशिश करना, यदि आप परमेश्वर में विश्राम करना नहीं जानते हैं तो बहुत साल पहले मैंने ध्यान देना शुरू किया कि परमेश्वर ने सच्चाई पर मेरा ध्यान आकर्षित करना शुरू किया है। यीशु के पुनरुत्थान के बाद हर बार बाइबल में उसके बारे में बताया है, ये उसके बैठे होने के बारे में बताना है, वो जो सिंहासन पर बैठा था। और इसलिए आप जानते हैं मैं वास्तव में उसमें दिलचस्पी लेना शुरू नहीं कर रही थी और बस यही सोचती ये सब किस बारे में है। अब देखिए, अब यीशु क्रूस पर था, उसने कहा पूरा हुआ।
और इसलिए उसे जिस काम के लिए भेजा गया था वो पूरा हो गया था और वो स्वर्ग पर उठा लिया गया और परमेश्वर के दाहिनी ओर बैठाया गया, वहाँ इंतज़ार करने के लिए जब तक कि उसके शत्रु पाँव रखने के लिए उसके पाँवों की चौकी नहीं बना पाए। अब मैं आपको कुछ दिलचस्प बताने वाली हूँ और मैं चाहती हूँ कि आप इसे समझें। मेरा विश्वास है कि ये जानना कि जब शत्रु आपके खिलाफ आ रहा है, ईश्वर में विश्राम कैसे करना है, आध्यात्मिक युद्ध के उच्चतम रूपों में से एक है। तो अभी हम कुछ वचनों पर नज़र डालने वाले हैं। एक तरह से इसे समझना है। मैं जानती हूँ आज रात आप इसका सिर्फ एक भाग सुनने वाले हैं, लेकिन मेरा विश्वास है परमेश्वर आज रात आपको वो देगा जो आपको चाहिए और आपका दोष दिखाएगा। पिता, वचन के लिए तेरा शुक्रिया। हम प्रार्थना करते हैं कि यदि दिलों में प्रवेश करेगा और कि ये भुलाया नहीं जाएगा, यीशु के नाम में आमीन। इफिसियों अध्याय एक वचन उन्नीस से बाईस, ताकि आप जाने और समझ सके उसकी सामर्थ्य हमारी ओर कितनी असीम और असीमित और महानता से भरी है। आप में से कितने हैं जो विश्वास करते हैं कि परमेश्वर सामर्थ्यवान है, लेकिन आप इसे छोड़ना नहीं चाहते? हम में और हमारे लिए, आप को हमें और हमारे लिए समझ नहीं आया, उसमें बिल्कुल शक्ति नहीं है, लेकिन वो शक्ति हमारे अंदर और हमारे लिए है जो विश्वास करते हैं। <laughs> जो विश्वास करते हैं। अब यदि आप चाहते हैं तो आप विश्वास कर सकते हैं कि आप कमज़ोर हैं और आप नहीं कर सकते, लेकिन मैंने विश्वास करने का फैसला किया कि मैं मजबूत हूं और मैं कर सकती हूं। उसकी सामर्थ्य कितनी महान है, उसकी शक्ति के प्रभाव के कार्य, उस कार्य के अनुसार जो उसने मसीह के विषय में किया है कि उसे मरे हुओं में से जिलाया, तो वही शक्ति जिसने मसीह को मरे हुओं में से जिलाया हमें निवास करती है और उसे स्वर्गीय स्थानों में अप, अपनी दाहिनी ओर बिठाया। हर कोई कहे बिठाया, फिर आगे वो कहता है सब प्रकार की प्रसन्नता और अधिकार और सामर्थ्य और प्रभुता और हर एक नाम के ऊपर बैठाया और सब कुछ उसके पाँव तले कर दिया। और आप जानते हैं ये हमारे लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि मैं आपको एक मिनट में इफिसियों अध्याय के एक वचन को दिखाने वाली हूँ जो लिखा है हमें <laughs> उसके साथ बैठाया है। तो मैं वास्तव में आज रात दो स्थानों में हूँ। मैं यहाँ इस मंच पर चारों ओर घूम रही हूँ, लेकिन आध्यात्मिक रूप से मैं मसीह के साथ स्वर्गीय स्थानों पर बैठी हूँ। और इस बैठने का एक मतलब है कि मैंने परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश कर लिया है। आप मेरे बारे में क्या सोचते हैं मुझे इसकी चिंता नहीं है। मुझे इस बारे में चिंता नहीं कि आपको मेरा संदेश अच्छा लगता है या नहीं।
मुझे इस बारे में चिंता नहीं है कि आगे मेरे मुँह से क्या निकलने वाला है, क्योंकि मेरा विश्वास है परमेश्वर इसे बाहर लाएगा। लेकिन आप देखें कि पहले जब मैंने शुरुआत की थी, मुझे पता नहीं था, मैं नहीं जानती थी कि परमेश्वर के विश्राम में दृष्टिकोण से इसे कैसे करना है। मैं चाहती थी कि हर कोई मुझे पसंद करे, और जब मैं प्रचार कर रही होती और कोई बीच में छोड़कर चला जाता, मैं बस स्तब्ध हो जाती, क्योंकि मैं बस निश्चित होती कि मुझे कोई पसंद नहीं कर सकता, ऐसा नहीं हो सकता। यह आश्चर्यजनक है कि यदि आप नहीं जानते कि आप मसीह में कौन है, तो शैतान आपसे जो झूठ बोलेगा उस पर आप विश्वास कर सकते हैं। मैंने कहा जो झूठ शैतान आपसे बोल सकता है वो आश्चर्यजनक है यदि आप जानते नहीं कि आप मसीह में कौन है। मुझे वो स्थिति याद है जब एक बार एक महिला आई और वो बिल्कुल ठीक सामने की पहली सीट या दूसरी पंक्ति में बैठी थी, और हो सकता है मैं शायद दस मिनट से उपदेश कर रही थी, और वो उठी और चली गई। खैर, मैं अभी बैठने के बारे में सीख रही थी, और क्योंकि मैं अपनी दौड़ दौड़ने की कोशिश कर रही थी और परमेश्वर के विश्राम में रहने के बारे में मैं कुछ नहीं जानती थी, और इसलिए मुझे बाकी के उपदेश तक ये ख़राब लगता रहा, क्योंकि मैंने सोचा खैर उसे अच्छा नहीं लगा होगा क्या जो वो चली गई। क्या ये परवाह करने से मुक्त होना अद्भुत नहीं है कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं और वे आपको पसंद करते हैं या नहीं? तो फिर अगले दिन किसी ने मुझे बताया, उन्होंने उसी रात मुझे नहीं बताया था, इसलिए परमेश्वर ने मुझे दुखी होने के लिए एक दिन दिया। और अगले दिन किसी ने मुझे बताया, उसने कहा, ओ आप जानती हैं, एक महिला ने मुझे आपसे कुछ बताने के लिए कहा था, कल रात यहाँ थी बिल्कुल आपके सामने, और उसे आपका काम बहुत पसंद आया, पर उसे जाना पड़ा, लेकिन वो आपसे इतना प्रेम करती है कि ये उसके लिए कितना महत्व रखता था कि यहाँ तक ड्राइव करके आना केवल आपको दस मिनट सुनने के लिए। अब देखिए, इसे इस तरह की चीज़ें शैतान करता है। ये ऐसा है कि हमें ऐसी चीज़ें बताता है जो बिल्कुल सच नहीं है। लेकिन यदि हम परमेश्वर में विश्राम करना नहीं चाहते हैं तो आप देखें मेरे बारे में उसे जो लगता था, यदि वो मेरे लिए इतने मायने रखता तो मैं परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश नहीं कर सकती थी, क्योंकि वो मेरे बारे में क्या सोचती है उसके लिए ज़्यादा चिंतित होना बजाय इसके कि परमेश्वर मुझसे क्या चाहता था। और मेरा मानना है कि इसमें एक कर्म है। जैसे मैंने कहा, आपको परमेश्वर में कैसे विश्राम करना है ये सीखना चाहिए, और निश्चित रूप से इससे पहले कि आप दौड़ सके, पहले कि आप चल सके, पहले कि आप खड़े हो सकें, आपको कैसे बैठना है सीखना चाहिए। तो मैं आपको एक उदाहरण देने वाली हूँ और मुझे लगता है ये आपको समझने में मदद करेगा। माइक, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो? मैं ये स्वयं किया करती थी, लेकिन अब मुझे और कोई है?
ठीक है, बच्चे इसी तरह शुरू करते हैं और हम सब भी इसी तरह से हैं। जब हम मसीह के साथ संबंध में आते हैं, हम बस हैं, हमने पूरा किया है, आमीन। और हो सकता है कि आज रात यहाँ कोई ऐसा हो जैसे आप हैं, हाँ यही है, मैंने पूरा कर लिया। खैर, आपको आज रात जो चाहिए उसका जवाब हमें मिल गया। और इसलिए चलो इसे ऐसे कहते हैं कि मैं एक बेबी साई हूँ और मैं अभी अभी राज्य में आई हूँ और मैं अभी भी लेटने की स्थिति में हूँ। अब चलो इससे ऐसे कहते हैं, कोई आता है और कहता है खड़े हो जाओ। अब आप किसी भी तरह किसी भी स्थिति में खड़े नहीं हो सकते, आप पहले बैठेंगे। अब देखिए, ये दर्शाता है मैं अब बचाया गया हूँ और परमेश्वर के विश्राम में हूँ। लेकिन बेशक हम कभी भी इतनी तेजी से बदलाव नहीं करते। हमें दुखी होने के लिए कम से कम 20 साल चाहिए। मेरा मतलब है स्वयं को चोट पहुंचाने के कम से कम 20 साल, और हर बार गलती करने पर दोषी महसूस करना, और जानते हैं हमारी मिनिस्ट्री के बारे में सभी चिंता करना कि ये ऐसा क्यों नहीं है, वैसा क्यों नहीं है। मुझे आश्चर्य है कि आज रात यहाँ कितने लोग हैं और आपको लगता है जैसे आपके जीवन में परमेश्वर का बुलावा मिला है, लेकिन कुछ भी हो नहीं रहा है और आप इतने निराश हैं कि बाल नोच रहे हैं। खैर, परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश करो। आप ये नहीं कर सकते जैसा परमेश्वर चाहता है, आप उससे ज़्यादा तेज़ी से इसे बड़ा नहीं कर सकते। और आपकी मिनिस्ट्री को आप जितनी कर सकते हैं उससे ज़्यादा बेहतर बढ़ने की उम्मीद नहीं कर सकते, क्योंकि यही आप करते हैं। आप जानते हैं आप में प्रतिभा हो सकती है, आपको ये करना होगा। तो आप बड़े उपहार के साथ शुरुआत कर सकते हैं, लेकिन और सब अन्य चीज़ें आपको योग्यता देती है। तो मुद्दा यह है, अब उसने मसीह में बैठना सीख लिया है तो खड़े हो जाओ। देखो, अब आप खड़े हो सकते हैं। वैसे भी मैं यही करती हूँ। मेरे प्रशिक्षक ने एक दिन मुझे ये करने को लगाया, केवल ये देखने के लिए कि क्या मैं ये कर सकती हूँ। उसने कहा, मैं चाहता हूँ कि तुम ज़मीन पर बैठो और देखो कि क्या तुम उठ सकती हो, क्योंकि आप जानते हो मुझे बुलाया गया कि मैं कुछ मदद पाने के लिए कुर्सी तक रेंग कर जाऊं, लेकिन मैं उठ खड़ी हुई। उसने कहा, मैं बहुत से तीस साल की उम्र वालों को जानता हूं जो ये नहीं कर सकते। तो वैसे भी एक दूसरी ही कहानी है। लेकिन अब जो खड़ा है, और आप जानते हैं कल सुबह हम खड़े होने के बारे में बात करने वाले हैं, और खड़े होने के बारे में बहुत कुछ है। खड़े रहना और परमेश्वर का इंतज़ार करना और दृढ़ता से लड़ना, खड़े रहना और सही करने का रवैया जारी रखना। जब आप शत्रु के खिलाफ खड़े होते हैं, शत्रु के झूठ के खिलाफ खड़े होना, लेकिन देखो, आप परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश करने के लिए एक सुविधाजनक स्थान पर खड़े हो सकते हैं। मैं चाहता हूँ कि इस सप्ताहांत आप उस स्थान पर पहुँचे। परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश करने पर सब कुछ किया जा सकता है। और जब मैं विश्राम के बारे में बात कर रही हूँ तो मैं झपकी लेने के बारे में बात नहीं कर रही, मैं बात कर रही हूँ विश्राम की, आंतरिक विश्राम की मैं बात कर रही हूँ। आपको चिंता न करने के बारे में, आपको तनाव भरी चिंता में नहीं होना चाहिए, आपको डरना नहीं चाहिए, आपको हर समय चीज़ का अनुमान लगाने की कोशिश करने की ज़रूरत नहीं, आपको ज़रूरत नहीं कि सब जवाब आपको मिल सके, आप परमेश्वर के विश्राम में हो सकते हैं। अब ये देखिए, आप आराम से चले, चल कर दिखाया, प्रेम में चलिए, शांति में चलिए, मसीह में चलिए। हमें वैसे नहीं चलना है जैसे काफिर चलते हैं। अब अपनी दौड़ दौड़े, देखिए वो दौड़ सकता है, ठीक है, आप जाकर बैठ सकते हैं, शुक्रिया। देखिए, एक तस्वीर हजारों शब्दों के लायक है। रोमियो अध्याय चौदह वचन सत्रह में बाइबल में लिखा है, क्योंकि परमेश्वर का राज्य खाना पीना नहीं परंतु धर्म और मिलाप और वो आनंद जो पवित्र आत्मा में है। तो आप क्या जानते हैं, इसे इस क्रम में होना चाहिए। जैसे पहले आपको सीखना चाहिए कि आप मसीह में कौन है, कि आपको उसमें सही बनाया गया है। फिर आपका परमेश्वर के साथ और अपने आप के साथ मिलाप होना चाहिए। और जब आपके पास ये है तो आपको आनंद मिलता है। लेकिन केवल बचाया जाना आपको आनंद नहीं देगा, क्योंकि यदि आप जानते नहीं हैं कि आप मसीह में कौन हैं, आप कभी नहीं वास्तव में लगातार खुश रहने वाले नहीं हैं। क्योंकि यदि आप सुरक्षित हैं, आप जानते नहीं हैं कि आप मसीह में कौन हैं। मैं जानती हूँ मैं स्वयं में क्या हूँ, मैं गलतियाँ करती हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं। मेरा मतलब है, आप जानते हैं मेरे जीवन में कुछ चीज़ें हैं कि अंत में मैं केवल निष्कर्ष पर आती हूँ, परमेश्वर उन्हें लेने वाला नहीं है। केवल मुझे विनम्र रखने के लिए वो मुझे बस उन्हें रखने देने वाला है। और हो सकता है आप इसे सहमत ना हो, लेकिन मैं खैर वास्तव में एक वचन है जो कहता है कि परमेश्वर हमारे में निश्चित हद तक एक कमज़ोरी रहने देता है ताकि हम उस पर निर्भर रहें। आप कभी वहाँ तक नहीं पहुँचते जहाँ आप सब कुछ अच्छी तरह से कर सकते हैं, कभी नहीं। और इसलिए मुझे लगता है हमेशा थोड़ी वाचाल रहूँगी। मैंने बहुत सुधार किया है, लेकिन ऊ, मैं एक मिनट में प्रार्थना कर सकती हूँ, परमेश्वर मेरे मुंह पर नजर रखे ताकि मैं अपनी जुबान से तेरे खिलाफ न जाऊं। जहां मैं प्रार्थना करती हूँ उस कमरे से अभी बाहर निकल जाओ, बाबा बाबा बाबा। ये जानना कि आप मसीह में कौन है केवल एक छोटा सा अच्छा धार्मिक बयान से कहीं ज्यादा है। मेरा मतलब है ये चाबी है, ये एक चाबी है। यीशु ने कहा पूरा हुआ। और मैं आपको कुछ बताती हूँ, ईसाइयत करने से शुरू नहीं होती, ये शुरू होता है पूरा हुआ के साथ। आमीन।
इब्रानियों अध्याय एक वचन तेरह, और स्वर्गदूतों में से उसने किससे कब कहा कि तू मेरे दाहिने बैठ, जब तक कि मैं तेरे बैरियों को तेरे पाँव के नीचे की पीढ़ी न कर दूँ। दोस्त, आप परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश कर सकते हैं और बस इंतजार करें कि परमेश्वर शैतान को हराकर, शैतान से लड़ने का सबसे अच्छा तरीका है कि बस परमेश्वर के विश्राम में रहें, उसे आपको झिड़कने न दे, उसे आपको परेशान न करने दे। वो जानता है कि आपके साथ क्या करे यदि आप परेशान नहीं होते हैं। और मुझे आपको कुछ और भी बताने दे जो उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। उसे ये अच्छा नहीं लगता जब वो आपको एक बड़ी समस्या देता है और आप जीवन का आनंद लेना जारी रखते हैं, जबकि परमेश्वर आपकी समस्या पर काम करता है। क्या आपने सुना जो मैंने कहा? आप समस्याओं में होने के बावजूद भी अपने जीवन का आनंद ले सकते हैं। जानते हैं क्यों? क्योंकि परमेश्वर आपको आपकी समस्या को ठीक करने के लिए नहीं कह रहा है, वो आपको उस पर भरोसा करने के लिए कह रहा है। और मुझे लगता है ये महत्वपूर्ण है और मुझे लगता है कि आज रात यहाँ बहुत से लोगों को ये सुनने की ज़रूरत है। मुझे इसमें से गुजरना पड़ा। मेरा मतलब है जबकि आप इस समस्या में अपने आप को आनंद के लिए सिर्फ मज़ा नहीं कर सकते। मैं डेव पर बहुत नाराज़ होती क्योंकि शुरू के दिनों में हमारे पास पैसे नहीं थे, हमारे पास बिल्कुल पैसा नहीं था और हमेशा पैसे की बजाय बिल ज़्यादा होते थे। और मैंने परमेश्वर की आज्ञा पालन करने के लिए अपनी नौकरी छोड़ दी थी इस दुनिया भर में फैली मिनिस्ट्री की तैयारी करने के लिए जो आज हमारी ही है। और मैं अभी भी अपने लिविंग रूम के फर्श पर 25 लोगों को सिखा रही थी और इसलिए मैं सब बिल निकालती और कैलकुलेशन करती और हिसाब लगाना शुरू करती और बेशक जितना ज़्यादा मैं हिसाब लगाती उतनी ही ज़्यादा मुझे डर की भावना महसूस होती और डेव साथ के कमरे में बच्चों के साथ खेल रहे होते और उसके बालों को रोलर लगा रहे होते और मैं जैसे कि हाँ तुमने मेरे बालों को हाथ लगाया तो क्योंकि वो अपने जीवन का आनंद ले रहे थे। हाँ ये भी आप जानते हैं, ओ ये सिर्फ मुझे नाराज करता है। मैं कहती तुम, तुम कुछ करती क्यों नहीं? हम यहाँ गड़बड़ में, तुम सिर्फ हंसने और ऐसा दिखाते हो जैसे कि तुम यहाँ एक बड़ी पार्टी कर रहे हो, इसके अलावा तुम कुछ क्यों नहीं करते? उसने कहा तुम क्या चाहती हो कि मैं क्या करूं? तुम जानते हो हमारे पास कितना पैसा है, हम परमेश्वर की आज्ञाकारी कर रहे हैं, परमेश्वर हर समय हमारी देखभाल करता है, उसने कभी हमें रुसवा नहीं किया है, उसने कभी हमें शर्मिंदा नहीं किया। लेकिन देखो मैं इस परमेश्वर में विश्राम के बारे में नहीं जानती और इसलिए मैं जानना चाहती कि परमेश्वर ये कैसे करने वाला था और परमेश्वर कब करने वाला था। मैं भरोसा करने और इंतज़ार करने से संतुष्ट नहीं थी, इसलिए मैं इसे एक बार फिर से कहने जा रही हूँ क्योंकि मुझे लगता है ये महत्वपूर्ण है। आपको अपने जीवन का आनंद लेने की अनुमति है जबकि भी परमेश्वर आपकी समस्या पर काम कर रहा है।
और आप में से कुछ के लिए आज रात आपकी यहाँ की यात्रा का महत्व था। प्रकाशित वाक्य में यीशु हमेशा परमेश्वर के दाहिने हाथ पर बैठा दिखाई देता है और इसलिए जैसा मैंने कहा, मुझे इसके बारे में बहुत जिज्ञासा थी और मुझे एहसास होने लगा कि इसका संबंध परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश करने से है। और एक कारण है, क्यों? क्योंकि महत्वपूर्ण कारण क्यों? बाइबल बताती रहती है कि वो बैठ गया, कि वो बैठ गया, वो बैठ गया, वो बैठ गया। यीशु हमारा महायाजक है और उसके सिवा दूसरा कोई महायाजक नहीं है। कभी परमेश्वर की उपस्थिति में बैठने को मिला है पुरानी वाचा के तहत साल में एक बार प्रायश्चित के दिन जब महायाजक सबसे पवित्र स्थान में लोगों के पापों के प्रायश्चित के लिए जाता था, तो वहाँ बहुत से रिवाज और विशेष कानून और नियम और कायदे थे जिनका उन्हें अंदर जाते हुए पालन करना होता था। और ये, ये बिल्कुल सच है। मैंने ये सुनिश्चित करने के लिए एक दिन फिर से जांच की, उसके बागे के निचले घेरे में छोटी घंटियां और अनार सिले हुए थे और उसके टखने में एक रस्सी बंधी होती थी, क्योंकि सिवाय उसके दूसरा कोई अंदर नहीं जा सकता था। इसलिए जब तक वो अपना कर्तव्य करता, अपने धार्मिक अनुष्ठान का काम कर रहा होता, वे छोटी घंटियां बजती रहती और यदि लंबे समय तक घंटियां बजना बंद हो जाती तो वे जानते थे कि उसने किसी प्रकार की गलती की और वो मर गया। और क्योंकि वे अंदर नहीं जा सकते तो वे रस्सी उसे बाहर खींच लेते। वहाँ पवित्र स्थान में कोई कुर्सी नहीं थी क्योंकि ये कामों की वाचा थी। परमेश्वर के विश्राम में कोई प्रवेश नहीं कर सकता था। इसलिए मुझे लगता है आज रात जब वो मत्ती ग्यारह से उपदेश कर रहा था तो पीटर ने कहा कि विश्राम एक उपहार है, ये एक उपहार है जो परमेश्वर के अनुग्रह से दिया गया है और कोई भी वो विश्राम नहीं पा सकता था जब तक कि यीशु आया और सब कुछ नहीं किया, उसने कानून को पूरा किया। अब हमें नहीं करना है। और वो परमेश्वर के दाहिने हाथ पर बैठा है। और इफिसियों अध्याय दो वचन छह में लिखा है, स्वर्गीय स्थानों में हमें उसके साथ बैठाया गया है। तो मैं यहाँ चारों ओर घूम रही हूँ, लेकिन मेरा दिल वहाँ है। आइए भी मैं चाहती हूँ कि आप इसे समझें। इसलिए इसका मतलब है कि मैं वास्तव में आनंद ले सकती हूँ, जबकि मैं कर सकती हूँ। पीटर ने आपको विश्राम की परिभाषा दी और एक चीज़ जिसका उसने उल्लेख नहीं किया, जो कि, अ, वाइन की ग्रीक डिक्शनरी में है, ये वो विश्राम की जिसके बारे में आज रात मैं बात कर रही हूँ, ये काम से विश्राम लेना नहीं है, ये काम करते हुए विश्राम लेना है।
अब हमें भी एक ऐसे दिन की ज़रूरत है जहाँ हम काम न करें, और इसका पूरा एक पक्ष है कि तथ्य यह है कि हम नहीं करते। अमेरिकी होने के नाते हमें उस तरह का विश्राम नहीं मिलता जो हमारे भौतिक शरीर को मिलना चाहिए। इसके बारे में हम थोड़ी देर बात करेंगे, लेकिन ये वो विश्राम है जो आपको काम करते हुए मिलता है। इसीलिए ये मेरा काम है, मैं काम कर रही हूँ और यकीनन मैं नहीं जानती कि ये सच है। आप ऐसी चीज़ें पढ़ते हैं जिन्हें आप सौ प्रतिशत निश्चित तरह से नहीं जानते, लेकिन मैं वो पढ़ती हूँ। जब एक उपदेशक पूरा एक घंटा उपदेश करता है और सर्विस पूरी करता है जो कि आठ घंटे की कड़ी मेहनत के बराबर है, तो जब यूएल परिवार को तीन घंटे प्रचार करता है तो उसने चौबीस घंटे काम किया। देखो, ये छोटी बात नहीं है। मुझे अच्छा लगता है जब लोग कहते हैं मुझे आपकी बातचीत अच्छी लगती है। ये शहद जैसी है, वो कोई छोटी बातचीत नहीं है। मैं अपनी पूरी रूह, शरीर, आत्मा, जो कुछ मेरे पास है सब कुछ उसमें डाल रही थी। इसको आपके सामने लाने के लिए मैंने घंटों अभ्यास किया है। मुझे आपकी छोटी सी बातचीत अच्छी लगी। <laughs> मेरे जाने पर मेरा सब कुछ तुम्हारा होगा। फिर मुझे सुबह में कुछ और लेना होगा क्योंकि मैं आपको कुछ नहीं दे सकती यदि परमेश्वर पहले मुझे न दे। इसलिए छुट्टी में अपनी रूह के साथ ये करना अद्भुत है। देखो, आप छुट्टी ले सकते हैं और पाँच दिन तक हर रोज समुद्र तट पर लेट सकते हैं और फिर भी आपको ज़रा भी आराम नहीं मिलता यदि आप वो समय अपनी समस्याओं के बारे में चिंता करने में बिताने वाले हैं। और कुछ लोग एक दिन भी छुट्टी लेते हैं ताकि वे कहीं बैठकर अपनी सभी समस्याओं को अनुमान लगाने की कोशिश कर सकें। आप इससे कितने हैं जब आप छुट्टी लेते हैं, आप घर जाते हैं, आप छुट्टी को छुट्टी समझते हैं। हम नहीं जानते कि अब और शांत कैसे रहें। किसी ने कहा हमने ऊबने की कला खो दी है। <laughs> यदि आपके पास डॉक्टर के ऑफिस में इंतज़ार करते हुए पाँच मिनट है तो आप फ़ोन बाहर लेते हैं, किसी को मैसेज करते हैं, मैसेज चेक करते हैं, फेसबुक देखते हैं। आप जानते हैं, मैं बता नहीं सकती हमारे कितने फेसबुक फ्रेंड्स हैं। मुझे अच्छा लगता है वे फेसबुक फ्रेंड्स हैं। फ्रेंड्स फेसबुक पर, फ्रेंड्स फेसबुक पर अपने पूरे जीवन वास्तव में पांच अच्छे दोस्त होना आपके लिए अच्छा है। मुझे लगा था कि जब ये पहली बार शुरू हुआ था ये मजाक था और लोग मुझे टेक्स्ट करते और कहते क्या आप मेरे फेसबुक फ्रेंड बनेंगे, और मैं वो नहीं कर सकती थी, मैं पहले से ही दोस्त पा चुकी हूँ।
खैर, आइए सीखें कि हर समय मसीह में कैसे बैठे रहें और इसका मतलब है उसके विश्राम में प्रवेश करना। अपने बोझ उस पर छोड़ दें ताकि हम परमेश्वर के विश्राम का आनंद ले सके और तब हम वो कर सकते हैं जो वो हमें करने के लिए कहता है। परमेश्वर के साथ हमारे रिश्ते का पहला कदम है बैठे रहना।
इस कार्यक्रम को Joyce Meyer Ministries के मित्रों और भागीदारों द्वारा संभव बनाया गया है।